वहीं यूपी के सियासत में इन दिनों आजम खान छाए हुए हैं। उत्तर प्रदेश के सियासत में इन दिनों समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान छाए हुए हैं। पहले उनकी चर्चाएं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव से नाराजगी को लेकर थी। अब वो कांग्रेस पार्टी के पोस्टर के चलते सुर्खियों में है। उनका एक पोस्टर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल प्रयागराज में कांग्रेस नेता इरशाद उल्ला ने आजम खान को लेकर पोस्टर जारी किया है। इस पोस्टर के जरिए उन्होंने आजम खान को कांग्रेस में आने का प्रस्ताव दिया। पोस्टर में लिखा कि कांग्रेस में आइए, स्वागत है। पोस्टर में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी की तस्वीर भी मौजूद है। हाल ही में सीतापुर जेल में आजम खान से कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम मिले थे। एक घंटे की मुलाकात के दौरान दोनों नेताओं के बीच राजनीतिक मुद्दों पर बातचीत हुई थी। इस पोस्टर में आचार्य प्रमोद कृष्णम की भी तस्वीर है। इसके साथ ही पोस्टर जारी करने वाले नेता इरशाद उल्ला और पूर्व प्रदेश प्रवक्ता बाबा अभय अवस्थी की भी तस्वीर पोस्टर में मौजूद है। इस मामले में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता भी अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहे हैं। कांग्रेस नेता इरशाद उल्ला पहले भी विवादित पोस्टर जारी कर चुके हैं।